एक औरत, खचाखच भरी एक कसाई की दुकान में गई। उसने वहाँ दरजनों तयार मुर्गे लटके हुए देखे। वो उनके पास गई, एक टांग उठाई और सूंगी, दूसरी टांग उठाई और सूंगी, एक पंख उठाया और सूंगा। कुछ ऐसे वो एक के बाद एक चिकन को परखने लगी, फिर कसाई आया उसके कंधे पर धपकी दियो और बोला, मैडम, क्या आप खुद ऐसा टेस्ट पास कर पाएंगी? नहीं कर पाएंगी. तो चारो तरफ सूंगते मत फिरिये, इस आदमी में क्या कमी है, उस औरत में क्या कमी है, इसमें क्या कमी है, वो क्या गलत कर रहा है? सभी से थोड़ी बाद बद्बू आती है. हाँ, हर पेड, हर पौधे की जड़ें, किसी ना किसी तरह की गंदगी में होती है. सवाल बस ये है, कि क्या वो खुश्बू वाले फूल देता है? सवाल बस इतना ही है. अगर जड़ें बिलकुल साफ होंगी, तो उनसे कुछ भी बहुत बढ़िया चीज पैदा नहीं होगी. क्या हम रुपांतरन की प्रक्रिया से गुजर रहे हैं, क्योंकि यही जीवन का सोभाव है? क्या हम एक निरंतर रुपांतरन की प्रक्रिया हैं, क्योंकि हर चीज है? धर्ती की हर दूसरी चीज लगातार रुपांतरन के प्रोसेस में हैं. क्या आप खुद एक रूपांतरण की प्रक्रिया हैं ये एक बड़ा सवाल है अगर इस सवाल के जवाब में आप एक बड़ी हाँ हैं तो बाकी कोई चीज माइने नहीं रखती अगर आप एक ही जगा में अटके पड़े हैं हर रोज किसी ना किसी चीज में उलजे रहते हैं और खुद को धोका देने वाले कारण ढूंते रहते हैं कि आप क्यों उटके पड़े हैं तब आपसे कोई उम्मीद नहीं बचिए आप इस धर्ती पर समय की बर्बादी हैं जब मैं कहता हूँ समय की बर्बादी आपसे एक लाख टिडड़े या तितलियां बनाए जा सकते थे आपके शरीर के वजन के हिसाब से हाँ या नहीं अगर आप दूसरे हर प्राणी से कुछ बहतर नहीं कर बारे हैं तो जीवन सार्थक नहीं है क्योंकि हमारा जीवन बहुत महंगा है हाँ या नहीं हम बहुत महंगे प्राणी हैं हर मामले में महंगे खाने के लिए, सोने के लिए चलने के लिए हमें कितनी विवस्थाईं चाहिए होती हैं हाँ या नहीं चपल जूते से लेकर कपड़ों ताग किमारतों से लेकर कितनी ववस्थाएं चाहिए होती है मुझे जंगल में कोई किचन नहीं दिखता और उन्हें भर पेट खाना मिलता है नहीं कभी अपने हाथी को जूते पहन कर गुमते देखा है यह बहुत महंगा जीवन है इतना खर्च होने के बाद इसे कुछ बहतर करना चाहिए दूसरे सारे प्राणियों से बहतर कुछ काम हमने एक प्रजाती के रूप में, मानवजाती के रूप में कई बुरी चीजें की हैं कई अद्भुद चीजें भी की हैं पर अपने हर बढ़िया काम के लिए हमारे पास दिखाने के लिए कम से कम एक बुरी चीज है अगर और ज़्यादा न भी हुई तो आध्यात्मिक प्रॉसेस का मतलब बस ये है कि आप हर रोज अपनी बुरी चीजों को घटाते जाएं कोई बुरा विचार, कोई बुरी भावना, कोई बुरा शब्द, कोई बुरा काम हर रोज एक कम करते जाएं आप एक-दो महिने में बहुत आगे बढ़ जाएंगे कि मैं आपको कमा करहा हूँ कि मुझे लगा आप में बस तीस बुरी चीजे है इंसान की सबसे बुरी बात ये है वो अपनी ही चीजों में इतने बिसी है उनको दूसरे प्राणियों का दर्द, उनकी तकलीफ और कुछ भी महसूस नहीं होती समवेदनशील नहीं है समवेदनशील नहोना सबसे भयानक अपराद है क्योंकि अगर हम समवेदनशील होते एहंकार के प्रती नहीं, जीवन के प्रती अगर हम जीवन के प्रती समवेदनशील होते तो हर वो चीज जो हम कर पाते, वो हम हमेशा करते जो हम नहीं कर सकते, उसको क्या कर सकते है हम नहीं कर सकते, बस पर हम जो कर सकते हैं, वो हो जाता एक सुडानी आदमी था आपको सुडान पता है? दो सुडान है, आपको पता है? हलो? दो सुडान है सुडानी लोग ऐसा माना जाता है मैं इसका विश्यशक ये नहीं हूँ ऐसा कहा जाता है कि अधिकांश सुडानी लोग भारतिय मूलके हैं वो अब भी डोसा खाते हैं उनकी संस्कृती हमारे जैसी ही है वो बहुत हत्तक भारतियों जैसे दिखते हैं वो अफरीकी आबादी के साथ घुल मिल गए हैं पर वो कुछ हजार साल पहले ही वहां गए हैं तो एक सुडानी आदमी मारकेच में एक उंटों के बाजार में गया, मुरको गया वहां एक बहुत प्रसिद्ध उंट बाजार है एक उंट बाजार राजिस्तान के पुछकर में भी है तो वो अपना उंट बेचने गया तो उसने पाया बाजार में जितने भी उंट थे सारे के सारे उसके उंट से काफी बड़े थे तो उसने चारों और देखा हर उंट उसके उंट से बड़ा था तब उसने बरबर आदमी से पूछा बरबर एक जंजाती है बरबरता शब्द इसी जंजाती से आया है वो बरबर आदमी है, अपने बड़े उंटों के बीच वहाँ बैठा था इसने पूछा आपके उंट इतने बड़े कैसे हैं और मेरे बमुश्किल आपके उंटों के आधे हैं वो बला सीधी सी बात है मैं तुम्हारा उंट देख रहा हूँ तुमने इसका नपुन सकी करणिया कैस्ट्रेशन नहीं करवाया है अगर तुम अपने उंट को कैस्ट्रेट करवा दो वो बढ़ जाएगा उसने पूछा मैं ऐसा कैसे करूँ वो बला बहुत आसान है दो इंट लो और उंट के अंड़कोशों को फोड़ डालो और उसके बार तुम्हारा उंट बहुत बढ़ा हो जाएगा कैसे दर्द नहीं होगा उसने पूछा वो बला बिलकुल नहीं मैं तुमको दिखाता हूँ और वो एक उंट लेकर आया दो इंटे लिए और अंड़कोश फोड़ दिया उंट दर्द से करा उठा और भागा ये सुड़ानी आदमी ने पूछा पर आपने बोला था दर्द नहीं होगा अरे दर्द सिर्फ तब होता है अगर आपके उंगली इंटों के बीच आ जाए आपके साथ जो होता है उसको लेकर आप बड़े सम्विधनशील होते हैं पर बाकियों को जो होता है उसको लेकर ना के बराबर सम्विधनशील है ऐसी हालत में इंसान का सबसे बढ़िया स्वभाव कभी प्रकट नहीं हो पाएगा आपको सम्विधनशील बढ़ना होगा आपको समझना चाहिए कि पेड़ ये भूल ये बक्षी और सारे जीव अपने आसपास होने वाली हर चीज़ को लेकर बहुत सम्विधनशील है वो किसी को चोट नहीं पहुँचा दे जब तक कि उन्हें खाना न खाना हो जब तक बात खाने की नहूँ वो कभी भी किसी को ऐसे ही नहीं मार देते और वो बहुत सम्विधनशील है जीवन को लेकर संसिटिव वैसे नहीं जैसे आप समझते हैं वैसे भावनाओं के रूप में नहीं बलकि सीधा सीधा जीवन को लेकर सम्विधनशील है दर्शन के दौरान कभी इस पेड की डाली ने नीचे गिर कर आप में से किसी को भी नहीं मारा ज़रा देखिएगा वो या तो भोजन के लिए या आत्मरक्षा के लिए मारते हैं वरना कोई जानवर यूँ ही नहीं मारता तो इंसानों को दिखाना होगा कि हम थोड़े जादा विकसित हैं हमें दूसरे ताकतवर प्राणियों के मुकाबले थोड़ा और विकास दिखाना होगा जो यहां मौजूद हैं कम से कम हमारे सबसे करीबियों की तरह है ना हमारे सबसे करीबी रिष्टेदानों की तरह कम से कम उतना तो हाँ मैं जानता हूँ कि दुनिया में संसाधनों के लिए मुकाबला है हर चीज के लिए मुकाबला है और यहां वहां थोड़ा टक्राव जरूर होगा मैं उन चीजों से अंजान नहीं हूँ पर मैं चाहता हूँ कि आप कम से कम अपने भीतर होने वाले टक्राव को खत्म कर दें वैसे भी आपको उससे कुछ मिलता नहीं ऐसा होता है की नहीं अपने आप आप हर मुर्गे को ऐसे सूंग रहे हैं पर आप उस टेस्ट में खुद पास नहीं होने वाले